हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, कैसे हो आप सब लोग? फ्रेंड्स, आज बना रही हूँ मैं साउथ इंडियन खाना, जिसमें मैं बना रही हूँ dosa, जो चावल का बनाया था मैंने, और इसके साथ बनाऊँगी मैं सांभर और nariyal ki Chatni। तो ये चावल थे, मैंने रात को भिगो के रख दिए थे और तीन घंटे भिगोने के बाद मैंने इसको पीस कर रख दिया था पूरी रात के लिए। तो उसके बाद में मैं सबसे पहले बनाऊँगी सांभर। तो इसके लिए मैंने कुछ सब्जियाँ ले ली हैं। मैंने गाजर, लौकी, एक बैंगन, थोड़ा सा सीताफल, दो प्याज, तीन टमाटर और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, तीन चार ले लिए हरी मिर्ची। इन सब चीज़ों को अच्छे से मैंने धो लिया है और उसके बाद में कर लूँगी मैं इनको चॉप। तो इनको मैं रफली चॉप करने वाली हूँ, छोटे छोटे पीसेस में चॉप करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये दाल के साथ अच्छे से उबल जाएँगे। उसके बाद में हम इनको मैश करने वाले हैं। तो इस तरीके से मैंने सारी सब्जियों को कर लिया है चॉप और इसको मैं साइड में निकाल कर एक बाउल में रख दूँगी। और उसके बाद में मैंने इसमें डाल दिया था पानी, क्योंकि इसमें बैंगन पड़ा है, अगर पानी नहीं डालेंगे तो वो काला पड़ सकता है। उसके बाद में मैंने एक चॉपर लिया, उसमें मैंने प्याज को रफली चॉप कर दिया, इसको मैं चॉप करने वाली हूँ। तो आप चाहो हाथ से भी चॉप कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, मैंने चॉपर को कर लिया बंद और उसको मैं अच्छे से बारीक चॉप कर लूँगी प्याज को। प्याज चॉप हो गई है, उसके बाद रख दिया मैंने कुकर गैस पर गर्म होने के लिए। मैं सांभर को कुकर में ही बना रही हूँ, डायरेक्ट इसमें तड़का लगा के बना दूँगी, इससे बहुत जल्दी बन जाएगी। आप चाहो तो कढ़ाई में भी बना सकते हो। पहले कुकर में दाल और सब्जियों को डालकर आपको उबाल लेना है, तड़का आपको कढ़ाई में लगा लेना है। तो देखिए तब तक मेरा कुकर हो गया था गरम, डाल दिया था मैंने उसमें ऑयल, सरसों का तेल यूज किया है। उसके बाद एक चम्मच डाल दिया था मैंने इसमें जीरा और एक चम्मच राई डाली थी, थोड़े से डाल दिए थे कड़ी पत्ते, अच्छे से ये चटक गए थे। तो उसके बाद डाल दी मैंने इसमें प्याज और उसको कर लिया था अच्छे से सौटे। तो तब तक मेरी प्याज भुनेगी, मैं साइड में टमाटरों को भी कट कर लूँगी। इनको भी मैंने रफली चॉप करके चॉपर में डाल दिया और उसके बाद में बारीक इनको चॉप कर लिया। आप चाहो तो पेस्ट भी बना सकते हो, लेकिन मुझे पेस्ट वाली सांभर ज़्यादा पसंद नहीं आती तो मैं इसी तरीके से बनाती हूँ। हर किसी का बनाने का अलग अलग तरीका होता है, हर कोई डिफरेंट डिफरेंट तरीके से बनाता है। मैं अपना तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो तब तक देखिए मेरी प्याज भुन गई थी, तो मैंने अदरक और हरी मिर्ची कटे हुए उनको भी डाल दिया और सौटे कर लिया प्याज को अच्छे से। प्याज अच्छे से भुन गई थी तो डाल दी थी मैंने इसमें हल्दी और अच्छे से प्याज को मैंने मिक्स कर लिया, जिससे कि ये हल्दी भी अच्छे से भुन सके। तो दो तीन मिनट के लिए मैंने अच्छे से इसको सौटे किया था। उसके बाद डाल दिए थे मैंने कटे हुए टमाटर और इनको भी मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी आपस में कि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। और उसके बाद मैं थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ दूंगी। तो फ्रेंड्स, मैंने दूसरी गैस पे कर लिया था थोड़ा सा पानी गर्म। इसको मैंने एक बर्तन लिया है, उसमें मैंने डाल दी थी इमली। ये देखो सूखी इमली है, इसको मैं भिगो के छोड़ दूंगी। इसको गर्म पानी के अंदर ही भिगोना, नहीं तो ये फूलेगी नहीं अच्छे से। तो उसके बाद मेरे प्याज टमाटर अच्छे से भुन गए थे, मैंने डाल दिए मसाले। धनिया पाउडर डाला था दो चम्मच भर के और उसके बाद में डाल दी थी मैंने लाल मिर्ची और उसके बाद अच्छे से इनको कर लिया था मिक्स। दो तीन मिनट के लिए मैंने इन मसालों को अच्छे से भून लिया था।
उसके बाद में मसाले भुन गए तो मैंने डाल दिया था सब्जी को कुकर के अंदर और उसके बाद में मैं चला दूंगी इसको अच्छी तरीके से, और जिससे कि सारी मसाले वगैरह सारी सब्जियों में अच्छे से मिक्स हो सके। उसके बाद में एक कटोरी मैंने ली है अरहर की दाल और उसको धो लिया है और इस दाल को डाल दूंगी मैं कुकर में और उसके बाद मैं डाल दूंगी इसमें पानी। पानी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो, आप कितनी लिक्विडी चीज़ खाते हो, सांभर पतली खाते हो, गाढ़ी खाते हो, उसके हिसाब से आप लोग पानी यूज़ कर सकते हो। तो देखिए मैंने पानी को अच्छे से डाल दिया, उसके बाद डाल दिया मैंने इसमें नमक और नमक डालने के बाद मैं अच्छे से इसको कर लूँगी मिक्स और उसके बाद में मैं ढक्कन लगाकर इसको पकने के लिए छोड़ दूंगी। तो इसको मैं ढक्कन लगाकर एक दूसरी गैस पर रख दूंगी, तब तक मैं बना लूँगी नारियल की चटनी। तो मेरे पास सूखा नारियल है, ये कच्चा नारियल नहीं अवेलेबल था तो मैं सूखे नारियल की चटनी बना रही हूँ। तो इसको मैंने कट कर लिया है बीच से और उसके बाद मैं इसके पतले पतले स्लाइसेस में इसको कट कर लूँगी। तो आप चाहो तो आप सूखे नारियल की भी चटनी बना सकते हो, ये भी बहुत अच्छी लगती है। कभी-कभी कच्चा वाला नारियल हमारे पास अवेलेबल नहीं होता है तो आप सूखे नारियल की भी चटनी बना सकते हो। तो मैंने फ्राई पैन गर्म होने के लिए रख दिया, थोड़ा सा डाल दिया था उसमें ऑयल। ऑयल गर्म हो गया था तो एक चम्मच डाली थी मैंने उड़द दाल और एक चम्मच चना दाल। उसके बाद में डाली थी मैंने इसमें राई। राई आप स्टार्टिंग में भी डाल सकते हो, लेकिन बहुत उचटती है, पूरे उसमें किचन में फैल जाती है, तो मैं बाद में ही डालती हूँ। उसके बाद में अच्छे से सौटे कर लिया, दो डाल दी थी मैंने सूखी लाल मिर्ची और डाल दिया था ढेर सारा कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता बाद में ही डालना, स्टार्टिंग में जल जाता है। उसके बाद दो तीन मिनट के बाद भूनने के बाद मैंने इसमें डाल दूंगी कटा हुआ नारियल और इसको भी हमें दो तीन मिनट के लिए भून लेना है, जिससे कि अच्छे से ये पिस जाए। अगर आप ज़्यादा भूनोगे नहीं तो ये पिसेगी नहीं चटनी अच्छे से। उसके बाद चार पांच डाल दी थी हरी मिर्ची और इसको थोड़ी देर के लिए भून लिया था। उसके बाद मैंने कर दी गैस बंद। इसको हम थोड़ी देर के लिए ठंडा कर लेंगे। तो ये देखिए ठंडा हो गया है, इसको मैं मिक्सी के जार में कर लूँगी ट्रांसफ़र। तो मैंने सारी चीज़ों को मिक्सी के जार के अंदर डाल दिया है और पहले स्टार्टिंग में हम इसको सूखा ही पीसेंगे, पानी मत डाल देना, थोड़ा सा दिक्कत होगी तो एक दो मिनट के लिए हम इसको सूखा ही पीस लेंगे। उसके बाद में पानी डाल के अच्छे से बारीक चटनी बना लेंगे। तो देखिए मेरा अच्छे से ये चटनी बनकर तैयार हो गया है। इसको मैं एक बर्तन में निकाल लूँगी और उसके बाद में मैंने थोड़ी सी अपनी मसाला जो स्टार्टिंग में मैंने भूना था वो बचा लिया था। उसके बाद मैंने डेकोरेट कर दिया इस चटनी को। तब तक मैंने चटनी बनाई थी, मेरी सांभर बन के रेडी हो गई है। तो देखिए ये अच्छी तरह से बन गई है और इसको मैं एक मथनी की हेल्प से मथ लूँगी। ऐसे बस आप थोड़ी देर के लिए चला देना, सारी सब्जियां इसी के अंदर मिक्स हो जाएंगी। इसीलिए मैंने बोला था कि आप रफली चॉप करके सब्जियों को डाल सकते हो। देखिए दो मिनट के लिए मैं, मैंने इस मथनी से इसको मथा है और सारी सब्जियां अच्छे से मिक्स हो गई हैं। उसके बाद में मैं सांभर मसाला डाल दूंगी दो चम्मच भर के और गैस मैंने ऑन रखी है। उसके बाद थोड़ा सा डाल दिया था मैंने इसमें गरम मसाला और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो देखिए सांभर ऑलमोस्ट मेरी रेडी हो गई है। उसके बाद मैं इसको मैं पकने दूँगी थोड़ी देर के लिए। ये इमली का पल्प है जो मैंने थोड़ी देर पहले भिगो के रखा हुआ था, इसको हाथ से मथ लिया है मैंने। उसके बाद लिया है मैंने बड़ी छलनी और उसके अंदर डाल दिया है इमली को और इसको मैं अच्छे से छान लूँगी। सिर्फ रफेज़ रफेज़ रह जाएगा और सारा इमली का पल्प है वो दाल के अंदर आ जाएगा। तो देखिए अच्छी तरीके से मैंने इसको छान लिया है। उसके बाद में मेरी सांभर ऑलमोस्ट रेडी हो गई है, अच्छे से उबल गई है। उसके बाद मैंने हरा कटा हुआ धनिया ले लिया है और उसको डाल दिया है मैंने दाल के अंदर। तो फ्रेंड्स ये दाल बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाती है। अगर आप जल्दी में हो तो आप कुकर के अंदर भी बना सकते हो डायरेक्ट, और टेस्ट में कोई भी अंतर नहीं आता, बहुत यम्मी बनती है। तो उसके बाद में मैंने एक बर्तन में निकाल लिया है साइड में और मेरी दाल बनके हो गई है रेडी। इसको डेकोरेट कर लिया है मैंने तड़के के साथ, क्योंकि तड़का मैंने ऑलरेडी लगा दिया था, उसी में से थोड़ा सा बचा लिया था। तो उसके बाद में बनाऊंगी मैं dosa. तो इसके लिए ये लिया है बैटर, जिसको मैंने रात को पीस के रख दिया था ओवरनाइट के लिए, इसको रखा हुआ। तो देखिए बहुत ज़्यादा फूल गया है ये। तो इसके लिए मैंने क्वांटिटी ली थी, एक ग्लास लिया था मैंने उड़द दाल का और तीन ग्लास लिए थे चावल के, जिसको मैंने तीन घंटे के लिए सोक करके रख दिया था। उसके बाद पीस कर मैंने ओवरनाइट के लिए इसको रख दिया है। तो देखिए ये अच्छे से मेरे फूल गया है। इसका खमीर उठना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अगर खमीर नहीं उठेगा तो dosa अच्छे से नहीं बनेंगे। तो मेरा इतने अच्छे से उठा हुआ है कि पूरा पतीला मेरा भर गया है। तो आप इस बात का ध्यान रखना कि चावल पीस के आप बड़े बर्तन में रखना। उसके बाद में मैंने तवा रख दिया गर्म होने के लिए। ये मेरा डोसे वाला तवा है, आप चाहो किसी भी तवे पे इसको बना सकते हो। उसके बाद दो करछी भर के मैंने डाल दिया बैटर और इसको आप राउंड राउंड घुमा के पतला सा इसको बनाना है। तो उसके बाद में मैंने डोसे बनाकर तैयार कर लिए। इसको मैंने सर्व किया है चटनी और सांभर के साथ। तो फ्रेंड्स अगर video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर।